ऐसे कर देना है। सो दोस्तों, आज के video में ना ओला के बारे में आपको मैं पूरी जानकारी दे दूंगा। ये Ola scooter क्या है, कितने का आता है, कैसे मिलता है, क्या इसके फीचर हैं, मोस्टली मैं कवर कर दूंगा। नमस्कार doston, मेरा नाम है तरुण, आप देख रहे हो EV Gyan. चलिए इस video करते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं बात करता हूँ इसके डिजाइन की। तो आपको इस साइड से दिख जाएगा पूरा स्कूटर, ये साइड से नॉर्मल लगता है, कोई ज्यादा खास कुछ में यहाँ पे है नहीं, कोई कट वगैरह नहीं है, बिल्कुल एक प्लेन शीट आ रही है यहाँ पे, यहाँ से लेके यहाँ तक की, फिर यहाँ से यहाँ तक की। पैनल बिल्कुल इसके प्लेन है, कोई कट वगैरह यहाँ पे फालतू का नहीं है। फ्रंट में आ जाता हूँ, फ्रंट में भी आपको एक पूरा पैनल मिलता है भाई यहाँ पे, उसमें कुछ है ही नहीं, इसके अलावा कोई कट ही नहीं है। तो मान के चलो अगर कभी ये टूट टाट जाता है तो भाई पूरा बदलेगा, सोच के चलना दिमाग में। इसके अलावा एक बार बैठ के दिखाता हूँ, स्टार्ट करते हुए दिखा शुभम एक बार। स्टार्ट ऐसे होता है भाई, आवाज आती है। तो यहाँ पे हम स्टार्ट करने के लिए सबसे पहले स्टैंड लॉक ऊपर कर लिया, सबसे पहले स्टैंड ऊपर कर लिया, उसके बाद पासवर्ड डालना पड़ता है, उसके बिना देखो हैंडल लॉक है, ठीक है, हैंडल लॉक है। इसके बाद पासवर्ड डाला हमने ऐसे, ये हो गया टो टो करके लॉक खुल गया। अब तो जैसे ही आप इसमें पासवर्ड डाल दोगे कुछ ये स्क्रीन आपको देखने को मिलती है। मैं आपको थोड़े बहुत फीचर समझा देता हूँ। यहाँ पे आपको देखना, पहले इसकी ब्राइटनेस बढ़ा देता हूँ मैं। ब्राइटनेस के लिए आपको ऐसे कर देना है और इस पर इसकी ब्राइटनेस बढ़ गई। अब यहाँ पे आपको दिख जाएगा टोटल किलोमीटर, इसके बाद यहाँ पे ट्रिप दिखती है, इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाता है अगर कोई गाने वाने बजा रखे हो, अभी नहीं चलते हैं। यहाँ पे मिल जाता है आपको इसके अगर जो ट्रंक है उसे खोलने का एक बार प्रेस करोगे ये खुल जाएगा। उसके बाद ये साइड स्टैंड दिखा रहा है कि स्कूटर साइड स्टैंड, अगर इसे हटाऊंगा तो ये गायब हो जाता है। उसके बाद यहाँ पे दिखा देता है एस्टिमेटेड किलोमीटर कितनी ये चल जाएगी। इसके बाद यहाँ पे टाइम आ जाते हैं साइड में। यहाँ पे आपको सबसे पहले ऊपर ब्राइटनेस कंट्रोल दिख जाता है, ठीक है। उसके बाद डिस्प्ले सेटिंग, डिस्प्ले सेटिंग में अपना डार्क मोड, लाइट मोड इस तरह से। उसके बाद पासकोड वगैरह चेंज करना है, फिर अबाउट क्या क्या सीन है, कितने किलोमीटर चल गई, सॉफ्टवेयर वर्जन ये रहा 1.0.4। साउंड अभी कुछ है नहीं हिसाब इसका, फिर भी जो इसके स्पीकर बजते हैं ऑन एंड ऑफ वो आपको दिख जाएंगे। इसके अलावा ब्लूटूथ कमिंग सून आ रहा है, सिस्टम अपडेट 1.0.4। इसके अलावा कुछ नहीं है यहाँ पे। बैक जाए बस, बाकी सेम यही सेटिंग है। अबाउट में वो पासकोड सेटिंग, डिस्प्ले सेटिंग, बात। इसके अलावा अभी के लिए कुछ नहीं है, क्योंकि ये जो वर्जन है ये 1.0.4 है, इनका पहला ही वर्जन कह सकते हैं। इसके बाद जो वर्जन आएंगे उसमें आपको बहुत सारे जो features हैं वो अनलॉक हो जाएंगे, जैसे कि इसमें आप म्यूजिक भी चला सकते हो, हिल होल्ड असिस्ट आ जाएगा, बहुत तरह के यहाँ पे फीचर आ जाएंगे। इसके बाद मैं बात करूँ ना इसके लुक्स वगैरह की, तो देखो मैं तो भाई ईवी लवर हूँ, तो मैं तो न्यूट्रल होके बोलता हूँ बिल्कुल। आ, मुझे काफ़ी पसंद आया इसका डिज़ाइन। कुछ लोग बोलते हैं कि भाई ऐसा है मतलब कार्टून लगता है, बट नहीं, मुझे पर्सनली काफ़ी अच्छा लगता है। इसके अलावा अगर मैं आपको दिखाऊँ इसके रिम, रिम इसके इतने चौड़े हैं, आपको एप्रीलिया जो स्कूटर आता है उसमें आपको इतने चौड़े रिम देखने को मिलेंगे, और टायर जो है वो भी भाई इसका इतना चौड़ा है। अब इतने चौड़े एलॉय व्हील के साथ जो टायर है ना वो भी काफ़ी चौड़े है, काफ़ी हैवी टायर है। यहाँ पे आपको साइज भी दिख रहा होगा 110 70 12 का टायर है यहाँ पे, वो भी एमआरएफ का ट्यूबलेस टायर है ये। तो इतने तगड़े एलॉय व्हील के साथ भाई ऐसे ही टायर चलेंगे। यहाँ पे सिंगल सस्पेंशन मिलता है फ्रंट में, ओला ने पहली बार करा है। इंडियन मार्केट में आई थिंक पहली बार ही है। उसके बाद दूसरी चीज़ जो मुझे अच्छी लगती है स्पेशली इन ब्लैक मॉडल कि ये जो है ना, जो पैडर है, आप इसे निकाल देते हो तो दिख रहे हैं और जैसे आप इसे लगाते हो, भाई पूरी बॉडी में एम्बेडेड हो जाता है, पता ही नहीं चलता यहाँ पे कुछ है। तो एकदम स्लीक डिज़ाइन आती है तो जो ओवरऑल लुक है ना स्कूटर की, वो ख़राब नहीं होती है। तो ये काफ़ी अच्छा काम करा है। आई, मुझे ये नहीं पता कि बाकी कलर में ऐसा हो पाएगा नहीं, लेकिन ब्लैक में तो ऐसा हो रहा है, बिल्कुल इसमें मिल जाता है, पता भी नहीं चलता यहाँ पे कि यहाँ पे फुट पैड है। इसके बाद आता हूँ मैं पीछे वाले इंडिकेटर पे, तो पीछे भी कुछ ऐसा ही सिस्टम रखा है इन्होंने, पूरी यहाँ पे एम्बेडेड है, यहाँ पे इंडिकेटर चल चुका है, तो भाई यहाँ पे दिख रहा है पूरी बॉडी में ना एम्बेडेड हो जाता है, अलग से कुछ नहीं है कि कान लटक रहा है और वो टूट जाए, तो ऐसा नहीं है, टूटेगा पूरा ही टूटेगा, पूरा ही बदलवाना पड़ेगा। उसके बाद आती है इसकी ग्रैब रेल। ग्रैब रेल भाई यहाँ पे आप देख सकते हो, ग्रैब रेल में ये हल्के से ना मुझे थोड़े वो नहीं लगते स्ट्रॉन्ग से, थोड़े हल्के हैं ये। तो ये ग्रैब रेल पकड़ने के लिए रॉकेट अपना तेज भागता है तो पीछे वाला बंदा पकड़ के ऐसे बैठ सकता है। तो ये है इसका पूरा सीन। इसके अलावा अभी भी आपके दिमाग में कंफ्यूजन है तो मैं आपको यहाँ पे इस बॉडी को बजा के दिखा देता हूँ। तो ये देखो, आपको थोड़ा साउंड से आइडिया लग जाएगा। यहाँ पे बजाऊँ और यहाँ पे, ठीक है। तो ये कुछ इसका बॉडी का मैंने आपको बता दिया कि ऐसी आवाज आती है, आपको थोड़ा बहुत आइडिया लग जाएगा। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ, यहाँ पे जो चीज़ हमें हल्की सी खलती है वो है इसका साइड स्टैंड, जो थोड़ा नॉर्मल सा लगता है, थोड़ा पावरफुल होना चाहिए था, स्ट्रॉन्ग सा होना चाहिए था। उसके बाद यहाँ पे लेडीज फुटरेस्ट होना चाहिए था, जो कि नहीं है, और ना यहाँ पे डबल स्टैंड है। तो ये चीज़ें आपको दिमाग में रखनी है। तो भाई ये है सस्पेंशन, जिसके मतलब जिसके जिसको लेके लोगों को काफ़ी कंफ्यूजन हो रही है, कैसा परफॉर्म करता है कैसा नहीं करता है, वो है ये वाला सस्पेंशन। इसके अलावा यहाँ पे लग रही है आपकी मोटर, और यहाँ पे आपका लग रहा है डिस्क ब्रेक। डिस्क ब्रेक उधर से ज़्यादा दिख जाएगा, अगर मैं उधर से दिखाऊं तो ये है भाई इनका डिस्क ब्रेक, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे और कुछ नहीं है। ये आपके आ गए पैडर पीछे वाले बंदे के बैठने के लिए, और यहाँ पे आपको पूरा यहाँ पे सामान दिख जाता है। पीछे है ग्रैब होल्ड, और सीट इसकी इतनी कंफर्टेबल है, एक बार मैं बैठ के दिखा देता हूँ। तो भाई ये सीट, हेलमेट हटा दिया मैंने, एक बार दिखा दी पीछे शुभम। अगर मैं कंफर्टेबली यहाँ पे बैठा हुआ हूँ तो पीछे वाले बंदे के लिए ना इतना स्पेस बचता है, एक हाथ और थोड़ी सी और जगह। लेकिन हाँ, सीट ऐसे में बहुत चौड़ी है तो काफ़ी कंफर्टेबल ये फील होता है। इसे स्टैंड पे लगाता हूँ। इसके अलावा एक चीज़ जो लोग कहते हैं कि इसमें से गायब हो जानी चाहिए थी, वो है इसका हम्प। ये जो है ना ऐसा उभरा हुआ, ये लोगों को काफ़ी कम पसंद आ रहा है। कह रहे हैं भाई अगर ये हट जाता ना तो मज़ा ही आ जाता, बट ओला को ही पता होगा भाई इसे हटाना कितना मुश्किल है, हम तो कह ही सकते हैं हटा दो, बट आई थिंक ओला के लिए पॉसिबल नहीं होगा, इसलिए उन्होंने इसे नहीं हटाया। अगर मैं बात करूँ उसके बटन वगैरह की, तो कुछ इस तरह की ग्रिप है भाई, ये रबड़ टाइप बटन है ये, ठीक है, ये रबड़ है सारी यहाँ पे, ठीक है। ये इंडिकेटर हो गया, ये हॉर्न हो गया, रिवर्स हो गया, ये लाइट का हो गया, लाइट अभी मैं जला के दिखाता हूँ। इसके बाद यहाँ पे हो गया ये मोड चेंज करने का, इसके बाद यहाँ पे हो गया ये पावर का, उसके बाद ये म्यूजिक के हैं और पॉज का है, ठीक है। अब मैं आपको इसकी एक बार लाइट जला के दिखाता हूँ कैसी दिखती है। फ्रंट में आ जाए शुभम एक बार, तो मैं इसमें पासवर्ड डाल देता हूँ।
तो दोस्तों आपको एक दिख रही होगी, अब मैं एक बार क्लिक करता हूँ बटन पे तो ये होगी दो। उसके बाद अगर आपको इसकी जो डीआरएल है वो जलानी है तो इसे लॉन्ग प्रेस कर दो और वो जल गई, ठीक है। तो ये पूरा स्माइली फेस यहाँ पे बन जाता है, काफ़ी अच्छा लगता है। इसके अलावा दोबारा से आ जाते हैं इसकी स्क्रीन पे। इसके अलावा जो इसकी स्क्रीन है वो है सेवन इंच की। फीचर मैंने आपको ऑलरेडी बता दिए हैं। ओवरऑल यहाँ पे मैंने पूरे डिज़ाइन को कवर कर दिया है, सिर्फ शीशों के अलावा। शीशे आपको यहाँ पे दिख जाते हैं, नॉर्मल शीशे इसमें क्या ही बताऊँ। हाँ थोड़े हल्के लगते हैं पूरे स्कूटर के हिसाब से, स्कूटर काफ़ी हैवी लगता है तो जो शीशे हैं थोड़े और हैवी हो सकते थे। तो दोस्तों ये जो स्कूटर है ना, इसमें आपको मिलती है 8.5 किलोवाट की पीक पावर आउटपुट वाली मोटर, जो कि इसकी मैक्सिमम स्पीड पहुंचा देती है 115 किलोमीटर पर आवर की। अब 115 ये है S1 Pro की। S1 और S1 Pro में ना डिफरेंस ज़्यादा नहीं है। अगर मैं डिफरेंस की बात करूँ ना तो S1 और S1 Pro में कोई डिफरेंस नहीं है, बिल्ड क्वालिटी में कुछ भी अंतर नहीं है। एक चीज़ है वो है बैटरी का, उसके बाद है सॉफ्टवेयर का। सॉफ्टवेयर को हटा देते हैं, मेन है बैटरी का। जो S1 है उसमें बैटरी है 2.9 किलोवाट आवर की और जो S1 Pro है उसमें 3.9 किलोवाट आवर की। इसके बाद अगर हम बात करें इसकी मोटर की, तो इसकी जो मोटर है वो प्रोड्यूस करती है पीक पावर आउटपुट साढ़े आठ किलो का, जिसे हम कहते हैं 8.5 किलोवाट। और जो इसकी टॉप स्पीड है वो S1 Pro जाता है 115 किलोमीटर, जो कि इसका डैशबोर्ड दिखाता है, बट एक्चुअल में वो थोड़ी कम होती है। इसके अलावा जो S1 है वो जाता है 90 kilometre per hour top speed, उसकी स्पीड में भी थोड़ा बहुत डिफरेंस हो सकता है, अभी हमने चेक नहीं करा है। और बात करूँ उनकी रेंज की, तो कंपनी जो क्लेम करती है Real range वो है 135 किलोमीटर की, और इसकी जो सर्टिफाइड रेंज है वो है एक सौ इक्यासी किलोमीटर की, 181 किलोमीटर। उसी प्रकार से जो S1 है उसकी है 121, 121 किलोमीटर। सो दोस्तों ये तो हो गई इसकी power performance. अगर मैं बात करूँ इसकी वारंटी कितनी है, तो स्कूटर पे जो पूरा मतलब स्कूटर है तो उस पर वारंटी है तीन साल की, चालीस हज़ार किलोमीटर। और उसके बाद जो मेन चीज़ है इसकी बैटरी, बैटरी पे वारंटी है यहाँ पे तीन साल और अनलिमिटेड किलोमीटर। तो ये इसकी बैटरी का हिसाब हो गया। इसके अलावा अगर मैं आपको और फीचर बताऊँ ना तो इसके स्पीकर वगैरह भी दिखा देता हूँ। शुभम एक बार यहाँ पे स्पीकर दिखा दे भाई इनके। तो ये है स्पीकर यहाँ पे इसके ओला के। तो ये जो है ना जब इसमें अपडेट आ गई तो यहाँ पे गाने बजेंगे, ठीक है। ये दोनों स्पीकर हैं। ये हो गया इसका यूएसबी पोर्ट, और इसे बंद कर देते हैं, ऐसे खुल जाता है ये। और यहाँ पे आप फ़ोन भी रख सकते हो, बट ना सारे फ़ोन नहीं आएंगे, जो थोड़े छोटे होते हैं वो आते हैं। ये वाला जैसे मोटो का है तो ये आ गया, ठीक है। यहाँ पे आप इसे फ़ोन चार्ज कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ पे हुक दे रखा है, कुछ सामान टांगना हो यहाँ टांग लिया। इसके अलावा यहाँ पे कुछ नहीं है, तो यहाँ पे बस ये हो गया। और थोड़ा सा अगर मैं दिखाऊं तो यहाँ पे अंदर लगी हुई है बैटरी, ठीक है, इसे वापस लगा दे, ठीक है। तो दोस्तों ये हो गया। अब क्या रह गया, अब रह गया जो इसका बहुत ही बढ़िया फीचर लगता है मुझे, इसका ट्रंक। ट्रंक भाई ओपन करने के लिए सबसे पहले देखता हूँ मीटर में क्या करना होता है। तो दोस्तों जो इसका ट्रंक है अनलॉक करने के लिए सिर्फ एक बार यहाँ पे क्लिक करा और ये खुल गया।
ठीक है। अब मैं आपको यहाँ पे इसका स्पेस दिखा देता हूँ भाई, दुनिया भर का स्पेस है यहाँ पे, मैंने इससे पहले कहीं नहीं देखा। लॉकडाउन में भाई इसमें सामान भरो और गाँव भाग जाओ, <laughs> राशन वासन भरो और निकल जाओ भाई, बतेरा सामान है। देखो चार्जर ये पड़ा हुआ है इसका, यहाँ दिखा दिया मैंने आपको। चार्जर एक काम करता हूँ आपको लगा के दिखा देता हूँ, लेकिन यार चार्जर रखने के बाद भी कितना स्पेस है। हाँ एक चीज़ है इसमें नोट करने वाली कि इसमें जो है ना फुल फेस हेलमेट नहीं आता है। जो ओला देता है हेलमेट वो तो दो आ जाएंगे, बाकी जो फुल फेस रखोगे तो वो नहीं आएगा। अब मैं एक बार आपको ना चार्जर लगा के दिखा देता हूँ। चार्जर पूरा निकाल ला, बस इसकी जो गन है ना वो दिखा रहा हूँ। ये है गन, इसे हमने ऐसे खोल लिया। अब यहाँ पे खोल लेते हैं, एक बार प्रेस करा और ये खुल गया, ठीक है। यहाँ से इसे ऐसा अनलॉक करा और ये हमने गन पकड़ी और ऐसे लगा दी। अब ये लॉक हो गया, आराम से निकलेगा भी नहीं। और ओला में आवाज़ भी आती है कुड़ुक, ठीक है। अब ये निकलेगा भी नहीं, ऐसे कैसे निकलेगा, इसे एक बार ऐसे प्रेस करा और निकाल दिया, ये पूरा का पूरा बाहर आ गया। इतना आसान है इसे चार्ज करना। बाकी यहाँ पे जो प्लग है वो वही है छोटा वाला, फाइव एम्पेयर का चार्ज जितना होता है वही है, थ्री पिन का है बट। तो इसे मैं बंद कर देता हूँ, इसे भी यहाँ से बंद हो गया ये, एक बार इसका लॉक लगा दूँ, ठीक है। इसे बंद कर दिया भाई, ट्रंक ऐसे बंद हो जाता है। अब एक चीज़ आपके दिमाग में आएगी कि भाई ये जो स्कूटर है अगर चलते चलते मतलब इसकी बैटरी बिल्कुल हो गई ज़ीरो, तो क्या ट्रंक खुल पाएगा? दोस्तों जो मैंने टेस्ट करा था उसमें इसका जो ट्रंक था वो खुल रहा था। एक्चुअल में होता क्या है, ये अपनी मीटर के लिए रिजर्व बैटरी रखता है, तो जिससे जो हमारे ट्रंक व्रंक होते हैं वो अनलॉक हो जाते हैं। लेकिन वहाँ नहीं कह सकते जहाँ इसकी बैटरी बिल्कुल डेड हो जाए, खड़े खड़े से हो गए एक दो महीने और उसकी बैटरी वहाँ पे डेड हो जाए तो मे बी अनलॉक नहीं होगा। लेकिन हाँ, अगर आप चला रहे हो स्कूटर, चलाते चलाते बंद हो जाए तो इसकी डिग्गी खुल जाती है। दोस्तों इसमें एक और फीचर अच्छा लगता है मुझे, स्कूटर काफी भारी तो पीछे करने में दिक्कत होती है, इसमें रिवर्स लगा सकते हो। रिवर्स के लिए आपको करना क्या है, ये वाला बटन देख रहे हो, इसे प्रेस कर दो, ये लग दिया। पहले एक बार अनलॉक कर लेता हूँ, राइड मोड में आ गए हम, ठीक है। राइड मोड में नॉर्मल लिखा आ गया। इसके बाद आप इसे रिवर्स में कर दो, ये ऐसी साउंड आई है आपको टू टू टू, और फिर क्या करना है आपको उल्टी तरफ थ्रोटल देना है और ये पीछे चलना शुरू हो जाएगा। बाय, ठीक है। जो इसकी मैक्सिमम स्पीड होती है वो तीन किलोमीटर तक जाती है बस। और इसे बंद करने के लिए वही रिवर्स वाला बटन दोबारा दबाना है और ये बंद हो जाता है। अब मैं आगे चला जाता हूँ, ये वापस आ गए हम उसी जगह पे। इसके बाद जो उसका अच्छा फीचर मुझे लगता है वो है इसका रीजन। रीजन फीचर क्या होता है, जब स्कूटर आपका चल रहा है और आपको ब्रेक मारने हैं तो ब्रेक के अलावा आप इसे रिवर्स मोड में भी डाल सकते हो, जिससे जो मोटर है वो खुद बैटरी को चार्ज करेगी। उसके लिए करना कुछ नहीं होता, स्कूटर को जैसे आप ऐसे चलाओगे आपको सिर्फ आगे की तरफ ऐसे रेस दे देनी है, तो स्कूटर खुद इसकी बैटरी को चार्ज करना शुरू कर देगा। ये काफी नॉमिनल सा होता है, ये मत सोचना कि इससे आप दस परसेंट बीस परसेंट बैटरी चार्ज कर लोगे। नॉर्मल सा फीचर है, थोड़ी बहुत जो हमारी एनर्जी वेस्ट होती है स्कूटर की उसे सेव करने के लिए। दोस्तों ओवरऑल इसका अगर मैं बताऊं तो ये स्कूटर काफी कंफर्टेबल है, सीट काफी बड़ी हुई है और electric scooter से इसकी बिल्ड क्वालिटी भी काफी अच्छी है। इसका मैं अलग से review लेके आऊंगा इस video के बाद, उसके लिए अभी से Subscribe कर लो। अब मैं बात करता हूँ इसको खरीदते कैसे हैं और इसकी सर्विस कैसे होती है। सो दोस्तों इसे खरीदने के लिए सबसे पहले आपको इसे प्री बुक करना पड़ता है पाँच सौ रुपये देके। ओला की वेबसाइट पर जाके उसके बाद आपसे मांगे जाते हैं बीस हज़ार रुपये, उसे हम कहते हैं बुकिंग अमाउंट। बुकिंग अमाउंट के बाद जितनी भी आपकी प्राइस बच गई अब, मतलब एक लाख तीस हज़ार फॉर एस वन प्रो, एक लाख एस वन के लिए, जो बाकी की अमाउंट होगी वो आपसे मांगी जाएगी जब आप स्कूटर उनकी फैक्ट्री से निकल जाएगा, यानी आपके घर पे डिलीवर होने से दो तीन दिन पहले, ठीक है। ये इसका प्रोसेस होता है। अब इसमें वेटिंग काफ़ी होती है, मुझे पता है स्टार्टिंग में काफ़ी वेटिंग टाइम जा रहा है, तो वो डिपेंड करता है आप किस एरिया में रहते हैं और आपकी जो सिटी है वो टीयर वन है, टीयर टू है, टीयर थ्री है, तो डिपेंड करता है उस हिसाब से यहाँ पे डिलीवरीज होती हैं। उसके बाद बात करता हूँ मेन चीज़ जो काफ़ी कंफ्यूजिंग थी लोगों के लिए, वो थी इसकी सर्विस। तो भाई सर्विस का कुछ ऐसा सीन होता है कि आपको Ola scooter लेके कहीं भी नहीं जाना है, ठीक है। उस सर्विस जो होगी वो आपके घर पे आएगी, चाहे वो एक बंदा आए या फिर आपके लिए पूरी गाड़ी आए। गाड़ी कुछ इस प्रकार की होती है, ये आपके घर के आसपास आ जाएगी और आपके स्कूटर को लिया जाएगा आपके घर से और इस वैन के अंदर ले आके उसकी सर्विस की जाएगी, चाहे जैसी भी सर्विस हो, चाहे कोई पार्ट रिप्लेसमेंट हो, इसके साथ जो नॉर्मल सर्विस होती है वो हो, किसी भी तरह की सर्विस होगी वो इस गाड़ी के अंदर की जाती है, ओपन एरिया में ये नहीं करते हैं। तो दोस्तों ये हो गया इसकी सर्विस का पार्ट। तो दोस्तों आई होप मैंने यहाँ पे सब कुछ कवर कर लिया है। ये मेरा सिर्फ इसका ओवरव्यू था। इसके बाद जो मेरा review है इसी video के जस्ट बाद में आएगा, मैं जल्दी जल्दी उसे एडिट करके डाल दूंगा। उसके लिए आपको करना क्या है, फटाफट से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो। मैं मिलूंगा दोस्तों आपसे इसी तरह की नेक्स्ट video में।